जादूई गाय। बहुत समय पहले की बात है, एक गाँव में एक गरीब किसान अपने परिवार के साथ रहता था। उसके पास केवल एक गाय थी जिससे वह दूध प्राप्त करता था। यह गाय छोटी और दुखी दिखाई देती थी और उसकी दूध की मात्रा भी बहुत कम थी। गरीब किसान ने अपनी गाय के साथ बड़े प्यार से रहा। वह हमेशा उसकी देखभाल करता और उसके साथ वक्त बिताता। गाय का दुखी दिल देखकर वह चिंतित हो गया और सोचने लगा कि कैसे उसकी गाय को खुशी मिल सकती है। एक दिन किसान ने एक पुरानी पुस्तक में पढ़ा कि जादुई पौधों की मदद से गाय को सुखी और स्वस्थ बनाया जा सकता है। वह तय किया कि वह वो पौधे खोजेगा और उनकी गाय को खुश देखने के लिए कुछ करेगा। किसान ने कई दिनों तक पौधों की खोज की और अंत में एक जादुई पौधे को पाया। जब वह पौधे को अपने घर लाया और उसके पास रखा तो पौधे ने अचानक खुद को बड़ा बदल दिया। जादुई पौधे से निकले फूलों की खुशबू ने गाय को खुशी मिलाई और उसका दूध भी बढ़ गया। गाँव के लोग हैरान हो गए क्योंकि इससे पहले वह गाय दुखी दिखाई देती थी और अब वह हमेशा हंसती मुस्कुराती थी। गरीब किसान ने यह समझा कि असली खुशी और सुख अपने दिल में होते हैं और जादुई पौधे की आवश्यकता नहीं होती। वह खुश था क्योंकि उसकी गाय अब सुखमय और स्वस्थ थी और उसके द्वारा दिया गया दूध भी अब बढ़ गया था। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें अपने दिल की सुनना चाहिए और अपने पास जो है उसके साथ खुश रहना चाहिए। असली सुख हमारे आत्मा में होता है और हमें उसे बाहरी चीजों से नहीं पाया जा सकता है।